खराब ग्लोबल संकेतों का असर आज भी भारतीय बाजारों पर दिखाई पड़ा। लगातार दूसरे कारोबारी दिन बाजार में गिरावट हावी रही। सारे सेक्टोरल इंडेक्स लाल निशान में बंद हुए। दिन भर बाजार में क्या हलचल रही, बता रही हैं हमारी सहयोगी प्रियंका उपलानंद।
बिल्कुल, देखिए आज सुबह से ही बाजार पर प्रेशर था जब ग्लोबल मार्केट से जो जो क्यूज पिक किए Indian market से, और उसके बाद हमने देखा कि वो जो डाउनसाइड प्रेशर था वो और बढ़ा ही है। सत्रह पाँच सौ एक बड़ा सपोर्ट माना जा रहा था, साइकोलॉजिकल सपोर्ट माना जा रहा था, उसे ब्रीच कर बाजार बंद हुआ है सत्रह चार सौ नब्बे के बहुत पास ही, लेकिन एक साइकोलॉजिकल लेवल तो ब्रेक हुआ है। कल देखना होगा कि रीबाउंड अटेम्प्ट होता है, बहुत हद तक ग्लोबल क्यूज पे डिपेंड करता है कि पूरे हफ्ते में यू एस से कई सारे बड़े ट्रिगर्स आने हैं जिसको आय करना चाहता है बाजार शायद। और एक वन साइडेड रैली देखी है हमने, पांच गैप्स हैं जो बाजार ने गैप अप्स दिए हैं और उन्हें पंद्रह जुलाई के बाद से बात करें तो वहाँ फिल करने ज़रूरी हैं, जिसके चलते भी हो सकता है कि बाजार में इस वक्त आपको थोड़ी सी वॉलेटिलिटी दिख सकती है। आज सारे सेक्टोरल इंडेक्स की बात करें तो वहाँ पर आपको लाल निशान दिखाई दिया है। सिर्फ एक F M C G consumer based जो स्टॉक्स थे उनमें आपको फिर भी थोड़ी आ, हरे निशान में वहाँ थोड़ी ट्रेडिंग और लॉन्ग बिल्टअप आप देख रहे हैं। अगर आप लूजर्स की पहले बात करें तो बड़े लूजर्स या बड़े ड्रैगर्स निफ्टी पर कहाँ से आए हैं? Tata Steel, Asian Paints, J S W Steel और डिविस लैब, ये पहले पांच निफ्टी के लूजर काउंटर्स हैं। इसी तरह से मिड कैप लूजर्स की भी बात करें तो वहाँ पर उन स्टॉक्स में जिनमें अच्छी मूव, बड़ी मूव पीछे के दिनों में आ चुकी है, वरुण बेवरेजेस जैसे काउंटर, ट्रेंड जैसे काउंटर्स, वहाँ पर आपको फिर से वीकनेस, आज वहाँ वीकनेस देखने को मिली है। गोदरेज प्रॉपर्टीज भी उस लिस्ट में शामिल है। लेकिन ये कुछ तेजी के Share हैं जो आप देख रहे हैं, I T C, Coal India, Tata Consumer और ब्रिटानिया, इनमें आपको तेजी देखने को मिली है। टाटा कंज्यूमर तो कोल, क्योंकि कॉफ़ी के प्राइसेस ऑलरेडी पिछले कुछ दिनों में दस परसेंट सर्ज हो चुके हैं और यहाँ पर और तेज़ी आ सकती है। इंटरनेशनल मार्केट में थोड़ी टाइट सप्लाई है, प्राइस और बढ़ सकता है, जिसके चलते आप टाटा कंज्यूमर जैसे स्टॉक्स में भी अच्छी तेज़ी देख रहे हैं। उसके अलावा आपको थोड़े से डिफेंसिव बेट वाले काउंटर्स आज ज़्यादा प्ले आउट होते हुए दिखाई दिए। इसके अलावा मिड कैप गेनर्स में आप बात करें तो अदानी पावर, जो हम लगातार देख भी रहे हैं एक्शन में पिछले कई दिनों से, पावर के स्टॉक्स, चाहे वो अदानी पावर हो, एन टी पी सी हो, वहाँ पर आज के दिन भी आपको मूव देखने को मिली। और मीडिया काउंटर्स में सन टीवी जैसे काउंटर्स में भी आज आपको मूव देखने को मिली। सो ओवरऑल एक प्रेशर आज दिन भर बाजार पर हावी रहा और एक इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल लेवल के सत्रह पाँच सौ के हम नीचे बंद हुए हैं।